Hello guys, welcome to our YouTube channel agriculture and GK. मेरा नाम है सौरभ बारावाल और आज हम डिस्कस करेंगे photosynthesis के बारे में। Photosynthesis जितना एक नॉर्मल एक सिंपल सा टॉपिक लगता है, ये उतना ही <laughs> कॉम्प्लिकेट और मुश्किल टॉपिक है, पर मैंने इसको काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है अपने अकॉर्डिंग, ताकि आपको भी थोड़ा बेसिक लेवल से थोड़ा हाई लेवल तक समझ में आएगा, अपने कॉम्पिटिटिव लेवल तक का। और ये अपने एफसीआई का एक टॉपिक है। मैं इससे पहले नौ और टॉपिक एफसीआई के कवर कर चुका हूँ, जो आपको हमारे एग्रीकल्चर एंड GK चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अगर आप किसी एग्रीकल्चर से रिलेटेड कंपटीशन एंट्रेंस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए कॉस्ट होगी थ्री हंड्रेड पर मंथ, और इसमें आपको अपकमिंग एवरी एग्ज़ाम की गाइडेंस प्रोवाइड की जाएगी, उनके लिए मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाएगा, हमारी जो वीडियोस आती है उनके उनकी पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी। लास्ट टाइम जब एफसीआई ने अपना एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था, मिस्टर अश्वनी कुमार ने वो एग्ज़ाम क्रैक किया था और उन्होंने अपने हार्डवर्क डिटर्मिनेशन के साथ वो एग्ज़ाम क्रैक किया था। उन्होंने हमारा कोर्स भी परचेज़ किया था और हमसे गाइडेंस भी ली थी, और आज वो एज ए AGM वर्क कर रहे हैं एफसीआई के अंदर। अगर आप भी एफसीआई की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारा कोर्स कोर्स परचेज़ कर सकते हैं, जिसकी कॉस्ट होगी ट्रिपल नाइन, जो कि बहुत ही मिनिमम कॉस्ट है इस कोर्स के अकॉर्डिंग। और क्योंकि हमारा हमारे लिए मैटर क्या करता है आपका सिलेक्शन, ना कि किसी कोर्स की फ़ी, इसलिए हमने मिनिमम कॉस्ट पे आपको ये कोर्स प्रोवाइड किया है, जिसके अंदर कंप्लीट सिलेबस कवर किया जाएगा। जितना हो सके उतना मिनिमाइज और क्वालिटी कंटेंट बनाने की कोशिश की है, ताकि आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा रिटेन हो सके और लास्ट टाइम पे भी आप उसका रिवीजन अच्छे से कर पाएँ। इसके और इसके साथ हम वीडियो लेक्चर्स भी प्रोवाइड करते हैं। उन सभी वीडियोस लेक्चर की आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो भी प्रोवाइड किए जाएंगे, और कुछ रिलेवेंट टॉपिक्स से जो एग्ज़ाम में आए हुए हैं उनके भी क्वेश्चन अपने अकॉर्डिंग क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं वो भी आपको बना के प्रोवाइड किए जाएंगे, ताकि आप अपनी नॉलेज को चेक भी कर सकें। अगर आप एफसीआई का ये कोर्स परचेज़ करना चाहते हैं तो आप ये स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। So with no further delay चलिए अपना टॉपिक शुरू करते हैं। पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि आज हम इस टॉपिक में पढ़ने क्या वाले हैं, इस सेशन में पढ़ने वाले पढ़ने क्या वाले हैं। तो वो है नंबर एक, पहले तो डेफिनेशन पढ़ेंगे कि photosynthesis होती क्या है। वैसे तो सब बोल देते हैं कि जिस प्रक्रिया का इस्तेमाल करता है अपना भोजन बनाने के लिए उसको photosynthesis कहते हैं, पर ये इससे कुछ काफ़ी बड़ी चीज़ है जो कि इतनी सिंपल शब्दों में आ, एक्सप्लेन नहीं हो सकती है, वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद पिगमेंट जो एक मेजर पार्ट प्ले करता है photosynthesis में, वो, then light, और उसके बाद है फ्लोरिसेंस और फॉस्फोरिसेंस, ये दो प्रोसेस है जो इस light reaction के अंडर में आते हैं, जो, जो इस photosynthesis के अंडर में आते हैं। काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये। अगर आप किसी बैचलर डिग्री भी कर रहे हैं तो आप मतलब आपको ग्रेजुएशन में भी मदद करेगा ये टॉपिक, और एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। उसके बाद हम light reaction पढ़ेंगे, डार्क रिएक्शन पढ़ेंगे। light reaction में साइक्लिक, नॉन साइक्लिक और डार्क रिएक्शन में C three, C four cycle, CAM cycle, ये सब पढ़ेंगे। इसके साथ हमारा ये सेशन कंप्लीट हो जाएगा। मानता हूँ सेशन काफ़ी लंबा होने वाला है। अगर आप की सीटिंग कैपेसिटी इतनी है कि आप इतने सब टॉपिक एक साथ पढ़ने में और अपना माइंड एकदम फोकस रख सकते हैं तो आप एक एक बार में वन टाइम में फिनिश करिए Video को, नहीं तो आप इसको स्प्लिट डोजेज में भी ले सकते हैं, जैसे कि फर्टिलाइज़र हम प्रोवाइड करते हैं। वैसे आप भी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से इस Video को एक या दो बार में कंप्लीट देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर किए हैं और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको मैं टाइम टाइम पे बताऊंगा कि ये पॉइंट आ चुका है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। तो अब हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले photosynthesis क्या होती है? नॉर्मली बोले तो जिससे पौधे अपना खाना बनाते हैं, पर ये एक वाइटल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस होता है। वाइटल मतलब एक कहें तो चमत्कारी वाइटल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस होता है जिसके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होता है। अब सबसे पहले क्लोरोप्लास्ट क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है chlorophyll, जो कि एक हमारा ग्रीन पिगमेंट होता है। पौधे को जो ग्रीन कलर देता है वो ये क्लोरोप्लास्ट ही है, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर वाटर और carbon dioxide की मदद से को यू, को यूज़ करके लाइट की प्रेजेंस में जो शुगर बनाते हैं प्लांट, उसको हम photosynthesis कहते हैं। अब शुगर क्या है? ये शुगर वो फूड है जो प्लांट कंज्यूम करेंगे और अपने आप को ग्रोथ देंगे। अब photosynthesis के अंदर जो मेजर इसकी वो है रिएक्शन, एक simple reaction, C O two plus H two O, C O two carbon dioxide plus water, light की प्रेजेंस में सी एच टू ओ बना देगा, प्लस ओ टू रिलीज हो जाएगी। इस एनर्जी के मतलब इस प्रोसेस के ड्यूरेशन में क्या होता है, जो लाइट एनर्जी होती है वो अपनी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। अगर कोई ज़्यादा ही छोटे लेवल का एग्जाम होगा तो उसमें ये भी पूछ लेंगे photosynthesis में क्या लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज होती है, chemical energy light energy kinetic energy, ये सब बोल देंगे तो आपको पता होगा लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में चेंज होती है। जो एक मॉलिक्यूल है ग्लूकोज का वो प्रोवाइड करता है 686 किलो कैलोरी एनर्जी, ठीक है। और अगर हम बात करें कि इस photosynthesis के बारे में सबसे पहले किसने डिस्कवरी की या फिर किसने इसके बारे में पता करना शुरू किया, तो सबसे पहले साइंटिस्ट थे स्टेफन हेल्स, जिन्होंने सतारह सत्रह सौ सत्ताईस में फर्स्ट टाइम एक्सप्लेन किया था कि कुछ तो रिलेशन है, कुछ तो रिलेशन है सनलाइट और लीव्स में।
तो उसके बाद सैट्स ने अठारह में ये बताया कि जो photosynthesis प्रोसेस है उसका जो फर्स्ट विजिबल प्रोडक्ट है वो होता है स्टार्च। तो ये दो इम्पोर्टेंट मेरे को लगे साइंटिस्ट, तो मैंने इनको इसमें ऐड कर दिया। आप इतना तो याद ही कर पाएंगे, पाँच सात साइंटिस्ट नहीं तो दो तो याद ही रखें। अब ये नॉर्मल साइज का एक प्रोसेस दिखा रखा है कि सनलाइट की प्रेजेंस में carbon dioxide होगी, वाटर होगा, तो उस टाइम पे शुगर और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब प्रोडक्ट शुगर और ऑक्सीजन आ जाएगा। अब बात करते हैं फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स की। पिगमेंट्स कौन से होते हैं? पिगमेंट होते हैं जो किसी चीज़ को कलर देते हैं। और प्लांट में कलर हमें पता है मेनली तो ग्रीन ही होता है, पर आपने देखा होंगे कुछ प्लांट्स के लीव्स येलो भी होते हैं, ऑरेंज भी होते हैं, और किसी के तो पर्पल भी होते हैं, ठीक है। तो वो किस किस से आते हैं वो अभी हम बात कर लेंगे। chlorophyll मतलब जो ग्रीन पिगमेंट देगा, कैरोटिनोइड जो ऑरेंज और येलो शायद ये देगा, और फाइकोबिलिन्स ये रेड देगा और ब्लू देगा, ठीक है। काफ़ी अजीब बात है कि रेड के साथ ये ब्लू दे रहा है, कुछ मिलता जुलता नहीं दे रहा, रेड और ब्लू दे रहा है। उसके बाद है कि कैरोटिनॉइड्स में क्या क्या आ जाता है। पहली बात तो chlorophyll इनसोल्यूबल है वाटर में, इसलिए अगर इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा तो इसके लिए ऑर्गेनिक सोलवेंट की जरूरत पड़ेगी, एसीटोन, पेट्रोलियम या फिर अल्कोहल। अब एक्सट्रैक्ट क्यों करना पड़ेगा? अगर आप chlorophyll की स्टडी करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको उसको लीव से एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा और उसके लिए आपको कुछ ऑर्गेनिक सोलवेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद है नंबर दो पे, इसके अपोजिट में अगर हम फाइकोबिलिन्स की बात करें तो वो तो वाटर सोल्यूबल ही है, आप वाटर के साथ ही उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। कैरोटिनॉइड की बात करें तो इसके अंदर कैरोटोन्स और कैरो, कैरोटीन्स और जेंथोफिल्स आ जाते हैं, और जेंथोफिल को कैरोटिनोल्स बोल देते हैं। अब बोल देते हैं, अब नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है अपना location of photosynthetic pigment in chloroplast. अब क्लोरोप्लास्ट के अंदर पिगमेंट की लोकेशन कहाँ होती है, तो उसके लिए आपको ये सब पढ़ने की जरूरत, आप पढ़ लीजिएगा, पर मैं आपको डायग्रामेटिक वे से समझा देता हूँ कि यहाँ पे लिखा हुआ वर्ड ग्रेना क्लोरोप्लास्ट और उसके बाद है थैलोकोइड्स। अब ये वर्ड आपको ऐसे देख के तो समझ में नहीं आएंगे, पर अगर हम पढ़ें इससे तो हमें समझ में आ जाएगा। अब ये है, ये अपना पूरा क्लोरोप्लास्ट है, इसके अंदर ये ग्रेना है, ये इसके पूरे बंच को अगर बोले तो ग्रेना, अगर इस बंच में से अगर सिंगल इसको बोले तो, सिंगल यूनिट को बोले तो थाइलोकोइड बोलते हैं, अगर इन दोनों ग्रेना को जोड़ने वाली चीज को बोले तो वो स्ट्रोमा लैमेला हो गया। अब आपको समझ में आ गया ग्रेना ये होता है, थाइलाकोइड एक सिंगल यूनिट को बोलते हैं और इनको मिलाने वाली है तो स्ट्रोमा लैमेला। तो ये अब हम समझ पाएंगे इजीली। जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स है वो लोकेटेड होते हैं इन ग्रेना के अंदर। ग्रेना वो जो पूरा एक बंच ऑफ ऐसे क्या ये बंच ऑफ थाइलोकोइड्स था, उसको ग्रैना बोलते हैं ऑफ क्लोरोप्लास्ट। तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट ग्रैना की, ग्रैना पोर्शन में होते हैं क्लोरोप्लास्ट के, ठीक है। अगर उसके एक सिंगल मेम्ब्रेन की बात करें तो वो होता है थाइलोकोइड्स जो और मेम्ब्रेन ऑफ ग्रैना लैमिला, ठीक है। अब thylakoid made up of, thylakoid किसके बने होते हैं? प्रोटीन और लिपिड, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं रखता कि ये कौन सी लेयर है ये सब, पर ये पता होना चाहिए कि सिंगल यूनिट को थैलाकोइड बोलते हैं, पूरे को ग्रैना बोलते हैं। ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट है, ये स्ट्रोमा होता है पूरा और स्ट्रोमा लैमिला इसको जोड़ता है, बस इतना पता होना ज़रूरी है। उसके बाद हम बात करते हैं कि थोड़ी सी बात करें कि इसमें कितनी डिस्क होती है। पाँच से पच्चीस तक डिस्क होती है। जो डिस्क है इसी को डिस्क बोल रहे हैं, ये जिसको थाइलाकोइड बोलते हैं। एक ग्रैना के अंदर पाँच से पच्चीस डिस्क होती है, ये बता दिया यहाँ पे। जितना इंपॉर्टेंट था एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो हमने कवर किया। उसके बाद है chlorophyll. अब हम पढ़ते हैं थोड़ा सा डीप में पिगमेंट्स को एक एक करके एक्सप्लेन करते हुए। chlorophyll जो कि हमें ग्रीन पिगमेंट देता है, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर दो चीज़ें होती है। एक होता है porphyrin compound, magnesium porphyrin compound, और जो पोरफायरिन कंपाउंड है उसमें फोर पायरोल रिंग्स होते हैं, ठीक है, जो जॉइंट होते हैं सी एच ब्रिजेस से। इतना याद करने की ज़रूरत है। उसके बाद फॉर्मूला क्या होता है chlorophyll का, ये याद करने की ज़रूरत है। अगर आप एक्स्ट्रा पढ़ने चाहते हैं तो ये पूरा पढ़ लीजिए, मैंने आपका कंटेंट प्रोवाइड कर दिया, पर मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। अगर आप chlorophyll का फॉर्मूला, पहली बात तो C fifty five H seventy O six and N four, ये फॉर्मूला होता है अपने chlorophyll का। कलर क्या देगा? ग्रीन पिगमेंट देता देगा, ठीक है। और इसके अंदर फोर पायरोल की रिंग होती है जिससे एक पोरफायरिन रिंग बनती है और जो सी एच ब्रिजेस से जुड़ी होती है। बस इतना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दूसरा अपना है कैरेटोनो कैरेटोनॉइड्स, जो कि येलो और ऑरेंज पिगमेंट प्रोवाइड करते हैं। अपना chlorophyll ग्रीन दे रहा था, कैरोटोनॉइड येलो और ऑरेंज पिगमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अंदर कैरोटीन्स और जेंथोफिल्स आ जाते हैं, जेंथोफिल्स को कैरोटिनोल्स बोलते हैं। अब इसका जो फॉर्मूला होता है होता है C forty C forty H fifty six O two, ये फॉर्मूला होता है। इसके अंदर मैग्नीशियम वैग्नीशियम कुछ नहीं होता, अपने chlorophyll के अंदर मैग्नीशियम एक मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है। उसके बाद हम अगर फाइकोबिलिन्स की बात करें तो ये आपको रेड और ब्लू पिगमेंट देगा। तो वो आपसे इजीली एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि रेड पिगमेंट कौन से रेड कलर किस किस पिगमेंट से मिलता है, क्या वो कैरोटिनॉइड्स होते हैं, जेंथोफिल्स होते हैं या फिर chlorophyll होता है। तो जो थोड़ा सा इसको कम पढ़ के जाएंगे या फिर जो जिसने इस पार्ट को अच्छे से नहीं पढ़ा होगा वो सोचेंगे कि जेंथोफिल रेड पिगमेंट देता है या फिर कैरोटीन्स रेड पिगमेंट देता है, क्योंकि जो अपना कैरेट होता है उसमें कैरोटीन होता है और ऐसे ही जेंथोफिल शायद उसके अंदर होता है पपाया के अंदर, ठीक है।
तो वो सब रेड कलर पे चले जाएंगे ज़ैंथोफिल वाले, पर जिन्होंने पढ़ा होगा अच्छे से उनको पता होगा फाइकोबिलिन्स रेड और ब्लू पिगमेंट दोनों प्रोवाइड करता है। इसके बाद लोकेशन क्या होगी photosynthesis पिगमेंट क्लोरोप्लास्ट की, ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है कि ग्रैन क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये स्ट्रोमा भरा हुआ है, इसके अंदर ये सब ग्रैना है, ग्रैना के एक यूनिट को एक डिस्क को थाइलाकोइड बोलते हैं। अब एक ग्रैना को दूसरे ग्रैना को जोड़ने वाले लैमिला बोलते हैं, ठीक है। कुछ इनमें लाइपोफिलिक पार्ट होता है, कुछ इनमें हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पिगमेंट का सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट वो है कि chlorophyll के टाइप कितने हैं, कैरोटीन में क्या क्या आता है और वो किन किन ऑर्गेनिज्म, किन किन टाइप के प्लांट्स के अंदर, एल्गी के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो पहले जब chlorophyll ए की बात करते हैं तो ये ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट, फोटोसिंथेसाइजिंग प्लांट, जितने भी प्लांट है जो photosynthesis करते हैं उन सब के अंदर chlorophyll ए तो प्रेजेंट होगा ही होगा।
उसके बाद बात करते हैं chlorophyll बी की। अब जो chlorophyll बी है ये किस में प्रेजेंट होता है? ये होता है जो हायर प्लांट्स होते हैं या फिर ग्रीन एल्गी होती है। ग्रीन एल्गी और हायर प्लांट्स दोनों के अंदर chlorophyll बी प्रेजेंट होगा। ऐसे ही chlorophyll सी की बात करें तो डायटम्स और ब्राउन एल्गी। देखिए बी ब्राउन एल्गी में नहीं है, बी ग्रीन एल्गी के अंदर है। chlorophyll जो बी है वो ब्राउन एल्गी में नहीं है, वो ग्रीन एल्गी में। और जो chlorophyll सी है वो ब्राउन एल्गी में है और डायटम्स में है। पर जो chlorophyll डी है वो रेड एल्गी में है, आर ई डी। तो ऐसे याद कर सकते हो, बी जो है वो बी से ब्राउन में नहीं है, वो, वो ग्रीन एल्गी में है। और जो सी है वो ब्राउन एल्गी में प्रेजेंट होगा। और जो डी है वो डायटम्स में ना प्रेजेंट होकर रेड एल्गी में प्रेजेंट होगा, आर ई डी एल्गी में। और bacteria chlorophyll A B C D E, ये सारे जो पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया होते हैं, जो बच्चे हैं पर्पल और ग्रीन बैक्टीरिया, इनके अंदर ये सारे A B C D E bacteria chlorophyll होते हैं। कैरोटिनॉइड्स में अल्फा और बीटा कैरोटीन होती है, ये किसमें हायर प्लांट्स के ऊपर या अंदर या फिर एल्गी में प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद है ज़ैंथोफिल, ये प्रेजेंट होते हैं हायर प्लांट और एल्गी। ये कैरोटीन कैरेट्स में, कैरेट में प्रेजेंट होगा, ज़ैंथोफिल शायद पपाया में प्रेजेंट होता है ज़ैंथोफिल। वाइलोजैंथिन ग्रीन लीव्स में प्रेजेंट होता है, फ्यूकोजैंथिन ब्राउन एल्गी में प्रेजेंट होता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं लाइट की, हमारा पिगमेंट वाला सेक्शन खत्म हो गया। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है लाइट का। लाइट का अगर आप पूरा ना पढ़ना चाहो, अगर बेसिकली मतलब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्या होता है, नंबर एक बात होता है विजिबल लाइट। कौन सी लाइट photosynthesis में यूज होती है? Visible light. नंबर दो बात यूज होती है सबसे किस कलर की लाइट सबसे ज़्यादा यूज की जाती है, मतलब मोस्ट एफिशिएंट होती है, वो होती है रेड लाइट। और उसके बाद पूछ लेंगे वेवलेंथ।
जो पीक पे होगी वो 410 से 660 पे, किसके लिए? वो होगी chlorophyll ए के लिए, ठीक है। chlorophyll ए के लिए 410 एंड 660, 410 से नहीं, 410 और 660 पे पीक लेवल पे अब्जॉर्प्शन होगा इसका chlorophyll बी के ए के अंदर। और chlorophyll बी के केस में जो 452 की और 640, 642 की होगी, इनके ऊपर पीक लेवल पे अब्जॉर्प्शन होगा chlorophyll बी के अंदर, इन वेवलेंथ की जो लाइट होगी उनके अंदर। ये दिखा रखा है कि ये सब radio waves, microwaves, infrared, ultra, x-ray, gamma ray, इनका photosynthesis में कोई काम नहीं होता। विजिबल लाइट जो हमारी विबग्योर होती है 400, अ, नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर तक की, वही यूज़ में आती है, और उससे, उसमें भी सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट होती है रेड वन, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं, ये दिखा रखा है कि ये अपनी chlorophyll ए है, ये वाली, ये कहीं ये रहा, और कितने भी 460 पे थी, छः सौ, चार सौ दस और छः सौ साठ, चार सौ दस और छः सौ साठ, चार सौ बावन और छः सौ बयालीस। तो इसमें शो हो रखा है कि ये कहीं 410 और 660 पे है, और ये कहीं 642 पे है, और पाँच सौ बासठ, पाँच सौ बावन पे है। तो यही दिखा रखा है, बस पॉइंट याद रखो ना, डायग्राम वायग्राम कुछ ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अब कहते हैं कि लाइट का ट्रांसफ़र कैसे होता है, कैसे अब्जॉर्ब होती है, कौन से पिगमेंट होते हैं, तो इन सब के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं कि, अ, स्ट्रोमा होता है, स्ट्रोमा के साथ ये ग्रेना होते हैं, ग्र-, ये थाइलाकोइड्स होता है, यहाँ पे, अ, इसके लेयर के अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है जिसके अंदर chlorophyll होती है, जहाँ पे लाइट एनर्जी अब्जॉर्ब होती है और वहाँ पे सारी रिएक्शन होती है। उसके बाद अगर हम अब इस चीज़ में क्या आते हैं, इसमें दो चीज़ें आती हैं अब्जॉर्प्शन के केस में कि जब लाइट अब्जॉर्ब होती है तो कौन से दो प्रोसेस होते हैं, वो होते हैं फ्लोरोसेंस और फॉस्फोरिसेंस, सॉरी फ्लोरोसेंस और फॉस्फोरिसेंस। इसको अच्छे से डिस्कस करते हैं कि फ्लोरोसेंस कब होता है, फॉस्फोरिसेंस कब होता है, इनमें डिफरेंस क्या-क्या है। तो डायग्रामेटिक वे से समझाना पड़ेगा, इसके लिए हम चलते हैं नोट्स के अंदर। तो मान लेते हैं ये एक chlorophyll का मॉलिक्यूल है, chlorophyll मॉलिक्यूल या फिर एटम। ये chlorophyll कहाँ पे होती है इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि लीफ के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर chlorophyll होता है। तो chlorophyll के अंदर ही फोटोसिस्टम ये प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे photosynthesis होती है। तो मान लो कि ये सन है, और सन से ये रेडिएशन आ रही है, लाइट आ रही है। जब ये chlorophyll मॉलिक्यूल के ऊपर पड़ेगी तो क्या होगा, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे, और एक्साइटेड स्टेट में मतलब वो उनके अंदर कुछ एनर्जी बढ़ जाएगी। मान लो अब वो इस स्टेट पे आ गए हैं, जब वो chlorophyll मॉलिक्यूल से जो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में गया है, अब पहले जब ये नॉर्मल स्टेट को क्या बोलते हैं, नॉर्मल स्टेट में था, इसको बोलते हैं हम ग्राउंड सिंगलेट स्टेट। ये होती है ग्राउंड सिंगलेट स्टेट। अब जब ये एक्साइटेड हो गया है तो हम इसको बोलेंगे, इसको थोड़ा और ऊपर ले लेते हैं क्योंकि इस डायग्राम थोड़ा बड़ा होने वाला है। तो जब ये ऊपर एक्साइटेड हो गया तो ये स्टेज कौन सी आ जाएगी, हो जाएगी excited, excited second singlet state. तो अब कहेंगे आप एक्साइटेड फर्स्ट सिंगलेट स्टेट कहाँ गई, वो भी आगे आएगी। ये है, इसको जब पहली बार जब chlorophyll से जो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में आके जब सन से सनलाइट पड़ी तो अब एनर्जी ट्रांसफर हो गई उस इलेक्ट्रॉन के अंदर, वो उस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ गई तो वो एक्साइटेड स्टेट में चला गया, और जब वो एक्साइटेड स्टेट में गया तो उसको बोलेंगे एक्साइटेड सेकंड सिंगलेट स्टेट। और इसकी कुछ लाइफ भी होती है। अब क्योंकि अब ये एक्साइटेड हुआ है तो कभी ना कभी ये अपनी एनर्जी लूज भी करेगा और ग्राउंड स्टेट में भी आएगा, तो उससे पहले इसकी इस, इस पोजीशन पे उसकी लाइफ कितनी होगी, वो होती है टेंस की पावर माइनस ट्वेल्व सेकेंड। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये एक अनस्टेबल स्टेट है, ये कभी ना कभी अपनी एनर्जी लूज करेगी, तो ये एक अनस्टेबल स्टेट है, इससे इतना पता चल जाता है। उसके बाद जब ये मान लो अब ये अपनी एनर्जी लूज करती है, इसने अपनी थोड़ी सी एनर्जी लूज की, डा-, डायग्राम थोड़े मेरे ख़राब ही बन रहे हैं पर कोशिश करता हूँ जो समझा रहा हूँ आपको समझ में आएगा। तो अब जैसे इसने अपनी थोड़ी एनर्जी लूज की तो अब ये आ जाएगा अपना excited, excited first singlet state में। अब ये भी अनस्टेबल स्टेट है क्योंकि अभी तक ये ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट पे नहीं पहुंचा है, ये भी अनस्टेबल स्टेट है। और इसका जो, इसकी जो लाइफ होगी वो होगी टाइम्स की पावर माइनस नाइन सेकेंड। ठीक है, अब, अब यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होता है। अब यहाँ से इस अनस्टेबल स्टेट से ग्राउंड लेवल तक पहुंचने के लिए दो पाथवे हैं। दो पाथवे कौन-कौन से हैं, या तो वो नॉर्मली हीट की फॉर्म में एनर्जी लॉस कर दे, heat energy loss lose in the form of In the form of heat, ठीक है। या फिर दूसरा वो क्या करे, वो रेडिएशन डेवलप करे, रेडिएशन इमिट करे। अगर ये रेडिएशन इमिट करता है तो हम इसको क्या बोलेंगे, अगर ये रेडिएशन इमिट करता है तो अब ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब फर्स्ट पार्ट आ जाता है, इसको बोलेंगे हम fluorescence, F L O U R E S C E N C E, fluorescence बोलेंगे, ठीक है। और ये जो फ्लोरोसेंस है ये लाइट की प्रेजेंस में ही होता है, जब लाइट डिपेंडेंट बोल सकते हैं इसको, डेंट। मैं बताऊंगा कि मैंने इसको यहाँ पे ये पॉइंट को हाईलाइट क्यों किया है। फ्लोरोसेंस एक लाइट डिपेंडेंट प्रोसेस हो गया, और ये एक प्रोसेस है जिसमें फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट से एनर्जी लूज करके अपनी ग्राउंड स्टेट में आने के लिए कोशिश करेगा वो एटम या एनर्जी जो कि एक्साइटेड स्टेट में जा चुकी थी। अब जब रेडिएशन उसने एमिट की तो इसको प्रोसेस को बोलो फ्लोरेसेंस, पर जो वो लाइट है उसको क्या बोलेंगे, वो उसको बोलेंगे fluorescent light, F L O U R E S C E N T, fluorescent light. अब ये जो टॉपिक है ये एक तरह से जो ग्रेजुएट ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो लोग और जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं दोनों के लिए ये वाला टॉपिक मोस्ट इम्पोर्टेंट, क्योंकि एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, क्योंकि अभी जैसा मैं समझाऊंगा आपको उससे पता चल जाएगा कि क्यों पूछा जाता है इसमें, क्योंकि इसमें एक डिफरेंस होता है कुछ पॉइंट कुछ पॉइंट में, और ये इंटर इंटर रिलेट है दोनों के दोनों जो प्रोसेस है, फ्लोरोसेंस और फॉस्फोरेसेंस, ठीक है। अब एक तीसरा पॉइंट इसी से रिलेटेड, फ्लोरेसेंस से रिलेटेड, जो ये जो लाइट है फ्लोरेसेंट लाइट, इसकी जो वेवलेंथ होगी वो ज़्यादा होगी किससे, incident light, I N C I N C I D E N T, incident light से। इंसिडेंट लाइट की जो वेवलेंथ है उससे ज़्यादा इसकी वेवलेंथ होगी। अब एक तो ये केस हो जाता है कि नॉर्मल कुछ चेंज नहीं हुआ है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड लेवल पर जाने के लिए ये प्रोसेस हो गया। एक दूसरा प्रोसेस है, अगर वो जो एक्साइटेड स्टेट में मॉलिक्यूल था, एटम था, इलेक्ट्रॉन था, एक्साइटेड स्टेट जो थी उसमें जो इलेक्ट्रॉन था या एटम था, उसमें क्या हो, उसमें क्या अगर कुछ इंटरनल कन्वर्जन आ जाए, कुछ भी X Y Z internal conversion, internal conversion आ जाए, अब वो इंटरनल कन्वर्जन मेनली क्या होता है, स्पिन चेंज कर देता है। अब ये स्पिन के चक्कर में आप ना पड़ें, इंटरनल कन्वर्जन किसी भी तरह का हो गया तो वहाँ से हमारे पास तीन तरीके निकल आते हैं कि अब वो ग्राउंड स्टेट में कैसे जाएगा, जो एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन या एटम है वो ग्राउंड स्टेट पे कैसे जाएगा। उसके लिए पहला मोस्ट कॉमन वो अपनी एनर्जी लूज कर सकता है हीट की फॉर्म में, दूसरा रेडिएशन की फॉर्म में, और तीसरा वो इलेक्ट्रॉन एक्सपेल हो जाए, वो इलेक्ट्रॉन एक्सपेल हो जाए और किसी एनी अदर फोटोकेमिकल Reaction में, केमिकल Reaction में यूज़ हो जाए। ये तीन पार्ट आ जाएंगे। हीट की फॉर्म में हुआ तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर वो इंटरनल कन्वर्जन के बाद रेडिएशन एमिट, एमिट करता है तो हम उसको बोलेंगे phosphorescence, P H O S P H O R E S C E N C E, ठीक है, फोस्फोरिसेंस। और अच्छा एक बात बताना भूल गया, अगर ये इंटरनल कन्वर्जन होता है तो अभी तक तो जितने भी ये स्टेट बन रहे थे, देखिए एक्साइटेड स्टेट में सेकंड सिंगलेट स्टेट बन रहा था, उसके बाद ये एक्साइटेड स्टेट में फर्स्ट सिंगलेट स्टेट बन रहा था, क्योंकि इनमें कुछ भी इंटरनल कन्वर्जन नहीं हो रहा था, बस एक्साइटेड हुआ और थोड़ी सी एनर्जी लूज कर दी या फिर, फिर दूसरी तरीके से एनर्जी लूज करके वो ग्राउंड स्टेट पे जाने लग रहा है। पर यहाँ पे क्या हुआ, इंटरनल कन्वर्जन हो गया। यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है कि यहाँ पे इंटरनल कन्वर्जन के बाद वो कौन सी स्टेट में चला जाता है, वो ट्रिपलेट स्टेट में चला जाता है, T R I P L E T, triplet state. इसको डीप में पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस ये याद रखो कि जब इंटरनल कन्वर्जन हो जाएगा उस एक्साइटेड स्टेट के इलेक्ट्रॉन के अंदर तो वो ट्रिपलेट स्टेट में चला जाएगा बस। अगर इंटरनल कन्वर्जन नहीं हुआ है तो वो सिंगलेट स्टेट में ही रहेगा, चाहे वो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट हो सिंगलेट या फिर वो सेकंड एक्साइटेड सिंगलेट स्टेट हो, ठीक है। तो अब ये पता चल गया कि जो ट्रिपलेट स्टेट है वो ट्रिपलेट स्टेट अगर रेडिएशन की फॉर्म में, एनर्जी, रेडिएशन की फॉर्म में एनर्जी लूज कर रही है तो उससे कौन सा प्रोसेस होगा, फोस्फोरिसेंस। और उस फोस्फोरिसेंस से कौन सी लाइट डेवलप्ड होगी, फोस्फोरिसेंट लाइट। अब ये जो फोस्फोरिसेंट लाइट है, ये जो फोस्फोरिसेंट लाइट है, अब यहाँ पे एक और अच्छा पॉइंट आता है कि इसकी जो वेवलेंथ होगी वो ज़्यादा होगी both F L O U R E S C E N T, fluorescent light और incident light, I N C E I N C I D E N T, incident light, इन दोनों ही लाइट से इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होगी। तो डिफरेंस कहाँ कहाँ आ चुका है, एक तो सिंगलेट स्टेट में, फिर ट्रिपलेट, सिंगलेट स्टेट से ट्रिपलेट स्टेट में, वो दोनों की दोनों क्या थी, वो अनस्टेबल स्टेट थी। पर ये जब ट्रिपलेट स्टेट पे आ जाती है तो ये एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये मेटा स्टेबल स्टेट आ जाती है, मेटा स्टेबल, मतलब ये थोड़ी बहुत ज़्यादा स्टेबल है उन अल, जो वो, वो जो एक्साइटेड स्टेट थी उनसे थोड़ा, उनसे थोड़ी सी ज़्यादा स्टेबल है, ठीक है। और इसकी लाइफ टाइम कितना होगा, इसका लाइफ पीरियड होगा टेन के पावर माइनस थ्री सेकेंड। तो यहाँ पे देखिए कितने सारे डिफरेंस आ चुके हैं। एक तो उनके लाइफ टाइम पीरियड में आ चुका है, उनकी स्टेबल स्टेट में आ चुका है, फिर उनके बाद उनकी जो ट्रिपलेट स्टेट सिंगलेट स्टेट में आ चुका है, उसके बाद वेव लेंथ में आ चुका है। जब यहाँ पे इतने सारे डिफरेंस कहीं पे पता चलेंगे इंटर रिलेटेड होके, तो वो टॉपिक तो मोस्ट इम्पोर्टेंट बनना, बनना ही होता है, ज़रूरी होता है। इसी के साथ हमारा डिस्कस हो गया है कि फॉस्फोरिसेंट क्या होता है और फ्लोरिसेंट क्या होता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं अपने। ये डायग्राम अगर सिंपल फॉर्म में देखें तो पहली बार अगर यहाँ से चालू, हम्म, ये देखिए एक्साइटेड स्टेट में आया, अगर यहाँ से वापस आ जाता है बिना इंटरनल कन्वर्जन के तो उसको फ्लोरिसेंस बोल देते हैं। और यहाँ पे टेंस की power minus ten minus minus seven लिखा हुआ है तो इसको माइनस नाइन एक मिडल में मान सकते हैं। पर अगर उसमें कुछ इंटरनल कन्वर्जन आया है, इंटरनल स्पिन कन्वर्जन कुछ ऐसा इसका इंटरनल स्पिन कन्वर्जन है, अगर ये होता है तो वो फॉस्फोरिसेंस की फॉर्म में ग्राउंड स्टेट पे आता है। तो यहाँ पे बहुत शॉर्ट में था, पर मेरे को आपको अच्छे से सारे पॉइंट कवर कराने थे तो मैंने आपको अलग से समझाया है। अब बात करते हैं कि क्वांटम रिक्वायरमेंट और क्वांटम यील्ड, ये दो टर्म्स हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स है। आप ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो भी आपके लिए ज़रूरत है, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये ज़रूरी है। तो देखिए एक चीज़ है रिक्वायरमेंट और एक चीज़ है यील्ड, और इनमें कॉमन क्या है, क्वांटम। जिन्होंने फिजिक्स पढ़ी होगी उनको तो समझने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़ होती है ये टर्म, पर जिनको नहीं समझ, जिन्होंने नहीं पढ़ी तो उनको यहाँ पे बता देते हैं। तो जो लाइट रेज होती है वो कंसिस्ट करती है टीनी पार्टिकल्स, उनके अंदर टीनी पार्टिकल्स होते हैं, उनको बोलते हैं फोटोन। जो लाइट रेज होती है उन रेज के अंदर टीनी पार्टिकल्स होते हैं जिनको हम फोटोन बोलते हैं, और जो उन फोटोन्स के अंदर कुछ एनर्जी होती है, जो वो फोटोन होंगे उनके अंदर कुछ एनर्जी होगी और उसी एनर्जी को हम क्वांटम बोल देते हैं। तो अब यहाँ से आपको कुछ समझ में आने लगा होगा, फोटोन के अंदर, लाइट के अंदर, लाइट रे के अंदर एक फोटोन है, फोटोन की कुछ एनर्जी है, उस एनर्जी की रिक्वायरमेंट और उस एनर्जी की यील्ड थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा होगा। अब आगे क्लियर इसको अच्छे से कर देते हैं। द नंबर ऑफ फोटोन या फिर कितनी क्वांटिटी ऑफ क्वांटम, मतलब जो एनर्जी है, एनर्जी की कितनी क्वांटिटी होगी रिक्वायर होगी to release one molecule of oxygen in photosynthesis. Photosynthesis करके एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन को रिलीज कराने के लिए कितने क्वांटम या फिर किस अमाउंट ऑफ क्वांटम या फिर कितने नंबर ऑफ फोटोन, कुछ भी कह दो इन तीनों में से कितने की रिक्वायरमेंट होगी उसी चीज़ को हम बोल देते हैं क्वांटम रिक्वायरमेंट। इसी तरह रिक्वायरमेंट कंप्लीट होता है तो अब यील्ड आ जाता है। अब इसका उल्टा कर दो, on the other hand number of oxygen molecule released, मतलब कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, अ, ऑक्सीजन के रिलीज होंगे पर photon of light photosynthesis. Photosynthesis में एक फोटोन जब यूज होगा उससे कितने ऑक्सीजन रिलीज हो सकते हैं या फिर हो रहे हैं, तो उसको हम बोल देंगे क्वांटम यील्ड, मतलब उस क्वांटम की यील्ड। और एक होता है क्वांटम रिक्वायरमेंट। आपको अच्छे से समझ में आ गया आ गया होगा। अब अगर हम बात करते हैं कि photosynthesis की एक जो नॉर्मल सी एक इक्वेशन है, उसमें क्या होता है, जो फोटो हाइड्रोलाइसिस होता है, जैसे फोर एच टू ओ है, चार वाटर के मॉलिक्यूल है, अब वो किस में डिवाइड हो जाएंगे, फोर ओ एच नेगेटिव और फोर एच पॉजिटिव। अब अगर हम इस फोर ओ एच, पहले इसको संभालते हैं, फोर ओ एच नेगेटिव को लिया तो इससे क्या बन जाएगा, टू एच टू ओ बन जाएगा, two H two O plus O two बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो ऑक्सीजन यूज हुए हैं पर हमारे पास तो चार ऑक्सीजन है, ठीक है, और इसमें से चार इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे ये नेगेटिव वाले, ठीक है। तो हमारे पास चार इलेक्ट्रॉन बन गए, दो ऑक्स-, एक ऑक्सीजन रिलीज हो गया और दो वाटर के मॉलिक्यूल आ गए। अब ये जो फोर एच थे इसको यूज़ कर लेते हैं सी ओ टू के साथ। जब ये सी ओ टू के साथ यूज़ किया तो H two C H two O बन गया, सी एच टू ओ ये एक तरह से कहें तो ये वन सिक्स्थ है एक ग्लूकोज का, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल का वन सिक्स्थ पार्ट है ये। ऐसे ही छह चक्कर लगेंगे तो एक पूरा ग्लूकोज मॉलिक्यूल बन जाएगा, प्लस वाटर रिलीज हो जाता है एक मॉलिक्यूल, ठीक है। तो ये हमारा पूरा प्रोसेस है जिनके, जिससे हमें पता चलता है photosynthesis में कैसे ग्लूकोज बन रहा है, कैसे ऑक्सीजन रिलीज हो रही है और कैसे हाइड्रोलाइसिस हो रहा है, ठीक है। उसके बाद है light reaction की बात करते हैं। light reaction में हमें अब छोटी-छोटी चीज़ें क्या पढ़नी है। नंबर एक बात, एक होता है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, नंबर दो एक होता है फोटो सिस्टम। अब अभी के लिए ये दो चीज़ें पढ़ते हैं, फिर इनका यूज़ पढ़ेंगे। तो light reaction एक फोटोकेमिकल रिएक्शन है, अ, इसके अंदर लाइट का अब्जॉर्प्शन मतलब लाइट अब्जॉर्ब होगी, वाटर स्प्लिटिंग मतलब वाटर का स्प्लिशन, अ, स्प्लिशन मतलब वाटर का हाइड्रोलाइसिस मतलब हाइड्रोलाइसिस हो रहा है, और उसके साथ ऑक्सीजन रिलीज हो रही है, ठीक है। ये तीन चीज़ें प्लस में मेजर पार्ट क्या होगा, फॉर्मेशन होगी हाई एनर्जी केमिकल्स का। अब वो कौन है, वो है एटीपी और एनएडीपीएच।
अब इसका पूरा प्रोसेस हम पढ़ेंगे आगे। इससे पहले हम पढ़ते हैं the pigments are originated into two discrete photochemical light harvesting complex. अब जितने भी वो पिगमेंट होते हैं ना, वो दो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर बटे हुए हैं। अब वो किस बेस पे बटे हैं वो भी आगे डिस्कस करेंगे, और वो कौन से दो हार्वेस्टिंग, अ, कॉम्प्लेक्स है, वो पहला है फोटो सिस्टम वन, जिसको हम पी एस वन बोल देंगे, और दूसरा है फोटो सिस्टम टू। अब फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू ये सीक्वेंस के हिसाब से इनको नाम दिया गया है और इसके पीछे का कोई लॉजिक नहीं है। ये जैसे जिस सीक्वेंस में ये डिस्कवर हुए उसी सीक्वेंस में इनको वन और टू नाम दे दिया गया, ठीक है। जो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स है are made up of hundreds of pigment molecule bound to protein. इसमें हंड्रेड्स ऑफ पिगमेंट एक प्रोटीन से बाउंड हो जाते हैं, प्रोटीन से बाउंड होते हैं। Each photosystem has all pigments except one molecule of chlorophyll. Her photosystem में बहुत सारे पिगमेंट होंगे except the chlorophyll A. Forming light harvesting system also called antennae. अब हमने ये बात पहले डिस्कस कर ली कि chlorophyll ए के अलावा जितने भी पिगमेंट हो गए, बी हो गया या फिर जेंथोफिल हो गया, कैरोटीन हो गया, ये तो हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। जितने भी हैं उन सबको हम बोलेंगे एसेसरी पिगमेंट या फिर बोलेंगे हम उनको एंटीने, ठीक है। These pigments help to make photosynthesis more efficient. इनका काम क्या होगा, ये photosynthesis को मोर एफिशिएंट बनाने में हेल्प करेंगे। ये डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट्स को अब्जॉर्ब करेंगे और उसको ट्रांसफर कर देंगे, अ, सेंटर ऑफ, अ, Reaction से Reaction सेंटर तक, जिस जो है अपना chlorophyll ए, chlorophyll ए जिसको हम Reaction सेंटर बोलते हैं, वहाँ तक ट्रांसफर कर देंगे। Reaction centre are different in both photosystem one and photosystem two, ठीक है। यहीं से ही फोटो सिस्टम वन और टू डिफरेंस हो जाता है कि जो फोटो सिस्टम वन है उसमें जो Reaction सेंटर होगा वो होगा chlorophyll ए, ठीक है, और वो अब्जॉर्ब करेगा पीक लेवल किस पे, 700 नैनोमीटर की लाइट को, इसलिए उसको फाइव, अ, पी सेवन हंड्रेड बोल देंगे। और जो फोटो सिस्टम टू होगा it has a absorption of maxima at 680 nanometre, इसलिए उसको पी सिक्स एट्टी बोल देंगे। किस लेवल की वेवलेंथ सबसे अच्छी, मतलब किस मोस्ट एफिशिएंटली अब्जॉर्ब करेगा वो 700 वाली, तो उसको पी सेवन हंड्रेड बोल दिया गया। और जो फोटो सिस्टम टू है उसके अंदर 680 तक की, तो उसको पी सिक्स एट्टी बोल दिया गया। अब मैंने इसका थ्योरेटिकल पार्ट इसलिए नहीं बताया क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड हो जाता है, मैं आपको ड्राई, डायग्रामेटिक वे में ही बता देता हूँ।
जो फोटो सिस्टम है उसको जैसे मैंने बताया कि एक है पी सेवन हंड्रेड और एक है सिक्स एट्टी, ठीक है। इससे दो प्रोसेस में photosynthesis हो रही है। ये, ये दोनों किस में आती है, light reaction के अंदर आती है, ये light reaction, ठीक है। अब इसी तरह डार्क रिएक्शन भी आएगा, जैसे मैंने आपको बताया था, एक होती है light reaction, एक होती है dark reaction. Light reaction light पे डिपेंड करती है, डार्क रिएक्शन लाइट पे डिपेंड नहीं करती। और एक बात मैं बताना भूल गया कि जो ये फॉस्फोरिसेंस जो लाइट है, जो फॉस्फोरिसेंस प्रोसेस है, ये लाइट के इंडिपेंडेंट है। अगर इस प्रोसेस के बीच में, अ, रेडिएशन के लिए, रेडिएशन के मतलब ये लेवल पे पहुंच के अगर लाइट कट ऑफ भी हो जाती है तो भी ये प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा और, अ, प्रोसेस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। पर यहीं अगर हम बात करें फ्लोरिसेंट लाइट की, फ्लोरेसेंस प्रोसेस की, उसमें अगर लाइट कट हो जाती है तो प्रोसेस रुक जाता है, मतलब उसको लाइट का इंतजार करना पड़ता है प्रोसेस को कंटिन्यू करने के लिए, ठीक है। तो अब light reaction में ये दो टाइप के प्रोसेस हो रहे हैं, पहला है साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन और एक है जेड स्कीम। इसमें साइक्लिक इसलिए बोला गया है जब लाइट पड़ रही है सनलाइट से फोटो सिस्टम वन मतलब पी सेवन हंड्रेड के ऊपर, तो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड हो रहा है और वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के ऊपर जा रहा है जो कि फोटो सिस्टम वन का है। वहाँ से वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जा रहा है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर का प्रोसेस हम आगे पढ़ेंगे, मतलब ना भी पढ़े तो भी चलेगा। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो एडीपी एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में एक फॉस्फेट मिला के एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बना देता है। मतलब इससे एक बात दिमाग में डालो, जो साइक्लिक वाला है उससे एटीपी बनता है, सिर्फ एटीपी, ना कि एनएडीपीएच, ठीक है, ये बात कंफर्म हुई। और फोटो जो साइक्लिक वाला है, नंबर दो पॉइंट इसमें क्या याद रखना है कि साइक्लिक वाले में फोटो सिस्टम वन यूज होता है। दो इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें कवर हो गए, मतलब दो इंपॉर्टेंट बातें इसमें कवर हो गई। अब हम जेड स्कीम की तरफ चलते हैं। जेड स्कीम क्यों बोला गया, अगर आप इसको थोड़ा लेफ्ट टू राइट मतलब हॉरिजेंटली देखेंगे, वर्टिकली नहीं देखेंगे, तो ये एक जेड बना रहा है। ये देखिए, ये मेरा हाथ गलत चल गया, ये जेड है, ठीक है। उसके बाद इसमें जो पहला सिस्टम है वो है फोटो सिस्टम टू। जब फोटो सिस्टम टू पे लाइट पड़ती है तो वो उसके इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर पे पहुंचते हैं। सेम उसी तरह इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में एंटर करते हैं, जहां पे एडीपी एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये वाले इलेक्ट्रॉन वापस फोटो सिस्टम वन के लाइट हार्वेस्टिंग ये जो कॉम्प्लेक्स है इसके अंदर ना जाके वो चले जाते हैं फोटो सिस्टम वन के अंदर। और एक मेजर डिफरेंस क्या होता है इसके अंदर कि जो ये जो जेड स्कीम है इसके अंदर इलेक्ट्रॉन आते कहाँ से हैं? इसके अंदर होता है वाटर का हाइड्रोलाइज मतलब लाइसिस होता है। हाइड्रोलाइसिस से जो इलेक्ट्रॉन डेवलप हो रहा है वो जा रहा है एलएचसी के अंदर और वो एक्साइटेड हो रहा है। पर जो साइक्लिक है इसके अंदर हाइड्रोलाइसिस नहीं हो रहा है, इसमें जो प्रेजेंट है इलेक्ट्रॉन वही घूम फिर के उसी के अंदर आता जा रहा है। पर इसके अंदर कंटिन्यूस हाइड्रोलाइसिस होगा, इलेक्ट्रॉन डेवलप होगा और वो आगे ट्रांसपोर्ट चेन में जाता रहेगा, क्योंकि वो वापस तो आ नहीं रहा है, वापस नहीं आ रहा तो हम यूज़ कैसे करेंगे अगर अपने आप नहीं बन रहा है तो। अगर वो वापस आता एल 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 एच सी के अंदर तो हमें हाइड्रोलाइसिस की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर यहाँ पे हाइड्रोलाइसिस की ज़रूरत ही इसलिए पड़ी है क्योंकि ये साइक्लिक नहीं है। साइक्लिक होता तो वही इलेक्ट्रॉन अपने पास वापस आ जाता और फिर से ऐसे एडीपी से एटीपी बनता रहता, पर ये साइक्लिक नहीं है तो हाइड्रोलाइसिस होगा, इलेक्ट्रॉन जो निकलेगा वो अपने एलएचसी के अंदर यूज होगा, वो ऊपर एक्साइटेड होगा और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर पे पहुंचेगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर से इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर जहां पे एडीपी एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा। यही इलेक्ट्रॉन फोटो सिस्टम वन के हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर जाएगा, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर, और फिर से एक्साइटेड स्टेट में जा होगा और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास पहुंचेगा और यहाँ पे ये एनएडीपी पॉजिटिव को एनएडीपीएच में कन्वर्ट हो कर देगा। तो हमें यहाँ से पता चलता है कि जेड स्कीम में नंबर एक बात हाइड्रोलाइसिस हो रही है, नंबर दो बात NADPH plus ATP दोनों डेवलप हो रहे हैं, नंबर तीन बात फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू दोनों यूज हो रहे हैं। तो यही छोटे छोटे पॉइंट है जो कि क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप इनको याद रखेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। मैकेनिज्म photosynthesis का हमने पहला मैकेनिज्म पढ़ लिया light reaction, जिसका नाम है प्राइमरी फोटोकेमिकल रिएक्शन, यही प्राइमरी रिएक्शन है। दूसरी इसको हिल रिएक्शन बोलते हैं और आर्नोन्स साइकिल बोलते हैं, क्योंकि आर्नोन्स ने इसको वो क्या बोलते हैं डिस्कवर किया था, तो इसलिए इसका नाम आर्नोन साइकिल पड़ गया। और हिल रिएक्शन इसलिए पड़ा है क्योंकि इसके अंदर ये जो ऊपर इलेक्ट्रॉन ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, इसको मतलब अप हिल डाउन हिल ये सब बोल देते के इसको हिल रिएक्शन बोल दिया गया। इसके बाद जब light reaction, primary react, primary photochemical reaction, Hill reaction, Arnon reaction, ये हमारा पार्ट कवर हो चुका है। इसके बाद दूसरा पार्ट आता है अपना डार्क रिएक्शन। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेट भी है, क्वेश्चन भी ज़्यादा आते हैं और इम्पोर्टेंट भी है। तो डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम है Blackman's reaction, path of carbon photosynthesis. अब इसमें पाथ ऑफ कार्बन क्यों, कार्बन वर्ड आ गया, मतलब मैं आपको हिंट दे रहा हूं कि कार्बन से रिलेटेड
कार्बन से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, carbon in the sense carbon dioxide से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो भी डार्क Reaction से। अब वो क्वेश्चन क्या है जो पूछे जा चुके हैं वो आप, मैं आपको बता ही दूंगा। लाइट, light reaction हमने पूरा पढ़ ही लिया है, 680 वाला, सेवन, 700 वाला, कौन एटीपी जनरेट करना है, कौन एडीपी जनरेट, एनएडीपीएच जनरेट कर रहा है, ये सब हमने पढ़ लिया। अब एक बार डिफरेंस एक बार यहाँ से भी पढ़ लेते हैं। डिफरेंस है जैसे अगर हम साइक्लिक की बात करेंगे, साइक्लिक की बात करेंगे तो इसमें सिर्फ फोटो सिस्टम 1 एसोसिएट होता है, इसमें 1 और 2 दोनों एसोसिएट होते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन एक्सपेल होता है, मॉलिक्यूल साइकिल्ड बैक, जो इलेक्ट्रॉन बन रहा है मतलब जो chlorophyll से आ रहा है वही साइकिल बैक होके उसके अंदर वापस आ जा रहा है। पर इसके अंदर क्या होता है, हाइड्रोलाइसिस कहाँ लिखा हुआ है, फोटो, फोटोलाइसिस होता है वाटर का, जिसको हाइड्रोलाइसिस बोल रहा हूँ मैं, वाटर का फोटोलाइसिस हो रहा है, वहाँ से इलेक्ट्रॉन आ रहा है और वो chlorophyll के अंदर जा रहा है, पर साइकिल्ड बैक नहीं हो रहा है। उसके बाद photolysis of water and evolution of CO2 does not take place. ये बताया मैंने आपको कि इसके अंदर फोटोलाइसिस होती नहीं है साइकिल वाल, साइक्लिक के अंदर, पर इसके अंदर होती है। Photophosphorylation take place at two places. इसके अंदर ये पॉइंट याद रख लो कि photo, photo phosphorylation take place दो प्लेसेस पे और इसमें एक बारी। इसमें एनएडीपी नहीं बनता है, इसमें एनएडीपीएच बनता है। एटीपी एडीपी ये सब हमने पढ़ लिया। जेड स्कीम कौन सी थी, जेड स्कीम नॉन साइक्लिक थी, क्या बन रहा था। अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, नहीं तो मैं इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझा चुका हूँ। डार्क Reaction पे आते हैं, टाइम ना खराब करते हुए। डार्क Reaction में क्या होगा, ये सेकंड, इसको हम एक तरह से सेकंड स्टेप मान लेते हैं photosynthesis का, ठीक है। ये क्या होगा कि लाइट जब प्रेजेंट नहीं होगी तो भी ये चलता रहेगा, इसको कोई दिक्कत ही नहीं है, लाइट पे ये डिपेंड नहीं है। The chemicals process of photosynthesis occurring independent of light is called dark reaction, ठीक है। It take place in stroma of chloroplast, chloroplast का जो स्ट्रोमा है उसके अंदर बनती है। Dark reaction is purely enzymatic and slower than light reaction. ये प्योरली एंजाइमेटिक मतलब ये एंजाइम्स के ऊपर प्योरली डिपेंडेंट है और ये स्लो होती है light reaction से। एंजाइम के ऊपर डिपेंडेंट है, इसका मतलब क्या है कि इसको यो लाइट वाइट का इसको जरूरत नहीं है कि लाइट पड़ेगी फोटोलाइसिस होगा या एक्साइटेड स्टेट में जाएगा, इसको वो सब झंझट नहीं है इसके अंदर, बस एंजाइम की मदद से ये पूरा अपना काम करेगा।
ये बिना लाइट के तो मतलब लाइट में तो चलेगी, पर ये बिना लाइट की प्रेजेंस में भी चलेगी। In the dark reaction the sugars are synthesized from CO2। मैंने कहा था CO2, अभी तो आएगा इसके बारे में और आगे। The energy poor CO2, ये वो प्लांट होते हैं, मतलब डार्क रिएक्शन का जो ये जो C4 प्लांट हो गए, C3 प्लांट हो गए, ये थोड़े एफिशिएंट होते हैं carbon dioxide को यूटिलाइज करने में। अब ये जो, जो डार्क रिएक्शन है, ये दो साइक्लिक रिएक्शन है, कौन कौन सी है? एक तो कै-, calvin cycle, जिसको हम C3 साइकिल बोल देते हैं, बस ये याद रखो ध्यान से, calvin cycle को बोलते हैं C3 साइकिल और हैच एंड स्लैक पाथवे को बोलते हैं C4 साइकिल, ठीक है। C3 का छोटा नाम है calvin cycle, C4 का थोड़ा बड़ा नाम है हैच एंड स्लैक पाथवे, ठीक है। चलो अब डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट पार्ट। तो इसके अंदर जो मेजर पार्ट हमें देखना है, नंबर एक बात कि कार्बन, carbon dioxide CO2 लिख देता हूँ, CO2 किसके साथ फिक्स हो रही है, किसके साथ अटैच कर रही है, किसके साथ फिक्सेशन कर रही है, नंबर एक बात। नंबर दो बात, फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड कौन सा है, कंपाउंड कौन सा है। नंबर तीन बात, अ, जो नेट एनर्जी मॉलिक्यूल्स जो बने हैं वो कितने हैं, E N E R G Y, energy molecule, ठीक है। ये तीन चीज़ें देखनी है हमें। तो तीसरा पॉइंट क्या ज़रूरी है, net energy molecule required to synthesize one molecule of, molecule of glucose, ठीक है। ये तीन पॉइंट आपको कुछ और याद रखो ना रखो, ये तीन पॉइंट इन तीनों साइकिल से याद रखने ही रखने हैं, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा रब कर देता हूँ, उसके बाद हम इन तीनों पॉइंट के आंसर लिखेंगे। सबसे पहली बात क्या थी कि carbon dioxide किसके साथ फिक्स, फिक्स हो रहा है। तो जब हम C3 साइकिल की बात करते हैं, C3 साइकिल में carbon dioxide आई, इनपुट में CO2 है, CO2 जब ये आई तो ये किस में अटैच हुई, ये राइबुलोज बाइफॉस्फेट में यूज हुई ना। तो सबसे पहला हो गया कि कार-, carbon dioxide के साथ फिक्स कौन हो रहा है, राइबुलोज, ठीक है। पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट ये हो गया। नंबर दो पॉइंट क्या था कि इसमें फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड कौन सा है, तो स्टेबल कंपाउंड हो गया पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड, सॉरी पायरुविक एसिड नहीं, सॉरी ये पायरुविक एसिड नहीं होगा, मैं थोड़ा दूसरी साइकिल में चला गया था। इसमें फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड होगा फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है, ये होगा फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड। और जो तीसरा पॉइंट था मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो था कि कितनी नेट एनर्जी मॉलिक्यूल कंज्यूम हो रहे हैं, यूज हो रहे हैं वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज बनाने में, ठीक है। तो उसके केस में क्या होगा, इसमें तीन छः साइकिल में टोटल छः साइकिल लगेगी जिनके अंदर एक ग्लूकोज बनेगा। देख रहे हो, छः साइकिल से एक ग्लूकोज। अब उन छः साइकिल में टोटल कितने एटीपी एनएडीपी यूज हुए, तो वो है अट्ठारह, तो इसमें एटीपी यूज हो जाएंगे और बारह N A D P, N A D, N A D P H, ठीक है। तो ये है टोटल, ठीक है, ये है टोटल, नेट की जगह आप टोटल लिख दो, ठीक है। टोटल इतने यूज हुए हैं। पर साइकिल पूछ ले, पर साइकिल पूछ ले तो चार छः से इसको डिवाइड कर दो, मतलब तीन एटीपी और चार N A D P H, ठीक है। तो calvin cycle से ये तीन इंपॉर्टेंट पार्ट के राइबुलोज में पहली बार पहला राइबुलोज है जिसके अंदर कार्बन फिक्सेशन होगी। नंबर दो बात, first stable compound phosphoglyceric acid हो जाएगा। टोटल एनर्जी मॉलिक्यूल जो यूज हुए हैं एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाने में वो है अट्ठारह एटीपी और बारह एनएडीपी, ठीक है। अब इसको क्या है आप भी पढ़ सकते हैं कहाँ से क्या बन रहा है। यहाँ पे छः एटीपी यूज़ हो गए, ये छः एनएडीपी यूज़ हो गए, फिर तीन एन ए डी पी यूज़ हो गए, ऐसे कर करके टोटल ये अट्ठारह ए डी पी बारह ये यूज़ हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि C4 जो साइकिल है जिसको हम हैच एंड स्लैग, इसमें भी तीन मेजर वही पॉइंट याद रखने हैं। नंबर एक बात कि आ, क्या था पहला कि carbon dioxide किसके साथ फिक्स हो रही है, CO2 किसके साथ फिक्स हो रही है, तो वो है अपना फोस्फोफिनोल पायरुवेट, ठीक है। नंबर दो बात, फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड कौन सा है, फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड है पायरुविक नहीं, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जिसको हम ओ ए ए बोलते हैं, क्या, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है, ये हो गया। नंबर तीन बात के नेट मतलब टोटल एनर्जी मॉलिक्यूल पर ग्लूकोज मॉलिक्यूल, ठीक है। तो वो इसके केस में कितने हैं, इसमें थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे, थर्टी एटीपी और ट्वेल्व एन ए डी पी एच, ठीक है। और इसके अंदर भी सेम वही है, छः साइकिल लगेगी, छः साइकिल में बनेगा, ठीक है। इसको एक ओरली, एक ओरली पढ़ लेते हैं। जब सी ओ टू था इसके अंदर आया हाई वाटर के साथ बन के मिलके एच सी ओ थ्री बन गया, H C O three phospho, phosphoenol pyruvate के साथ मिला, कार्बोक्सिलेशन हुआ, सी फोर एसिड बन गया। सी फोर एसिड यही है वो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है। हाँ, एक और बात कि इनका नाम सी फोर और C3 साइकिल क्यों पड़ा, उस केस में जो पहला स्टेबल कंपाउंड था वो तीन कार्बन का था और इस केस में जो पहला कंपाउंड वो चार कार्बन का है स्टेबल कंपाउंड। जो सी फोर एसिड था उसका डीकार्बोक्सिलेशन हुआ, सी ओ टू निकली, calvin cycle में चली गई वो सी ओ टू। और C3 एसिड था, ये C3 एसिड फिर से मीजोफिल सेल, सेल में गया, रीजनरेशन हुआ ये। अब मीजोफिल सेल क्या हो गए, ये मीजोफिल सेल और बंडल शीथ सेल ये क्या होता है, मीजोफिल सेल स्पेशल सेल होती है जो photosynthesis के लिए यूज होती है, और बंडल सेल वो होती है जो वस्कुलर बंडल के, अ, आसपास जितने भी सेल होती है ना ये, वो सारी बंडल शीथ सेल होती है। वस्कुलर बंडल के साथ में जो सेल होती है उस, वो बंडल शीथ सेल होती है। बस इतना याद रखिए, ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद CAM Plants कौन से होते हैं। CAM प्लांट का कुछ ज़्यादा वो नहीं होता। CAM प्लांट में क्या होता है, प्रोसेस यही सेम रहेगा, सॉरी प्रोसेस यही सेम रहेगा, यही सी फोर वाला, बस इसमें डिवाइड हो जाएंगे, अ, डे और नाइट में। एक स्टेप होगा डे में, एक स्टेप होगा नाइट में। वो कौन से स्टेप होंगे इसमें पढ़ लेते हैं। Some plants that are adapted to dry environment such as cacti and pineapples. तो सी CAM Plants कौन से हो गए, एग्जाम्पल पूछ सकते हैं एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। कौन से, कैक्टी प्लांट और पाइनएप्पल प्लांट। हाथ के हाथ इसके भी दो एग्जाम्पल बता देता हूँ, पता ही होंगे वैसे तो आपको। पहला होता है, दो एग्जाम्पल कौन सा, पहला हम मान लेते हैं शुगर केन और दूसरा मान लेते हैं मेज। तो ये इसके दो इंपॉर्टेंट सी फोर प्लांट हो गए। उसके बाद अगर हम बात करें CAM प्लांट की तो कैक्टी और पाइनएप्पल पता चल गया आपको। यूज क्रस क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म, ठीक है, नाम थोड़ा अजीब है। तो CAM पाथवे ये यूज करते हैं to minimise the photo respiration. अब देखिए फोटो रेस्पिरेशन क्या होता है। फोटो रेस्पिरेशन मतलब जैसे हम करते हैं रेस्पिरेशन और प्लांट्स करते हैं फोटो रेस्पिरेशन, मतलब जब सनलाइट पड़ेगी तो अपनी लीफ सरफेस से या फिर प्लांट के सरफेस से ये गैसेस का एक्सचेंज करते हैं, जिसके साथ साथ जो वाटर होता है वो इवेपोरेट हो जाता है।
ठीक है, और जिससे पानी की कमी आ जाती है। तो पानी की कमी मतलब फोटो रेस्पिरेशन कम करने के लिए, जिससे पानी की कमी, पानी का लॉस भी कम हो, तो उसके लिए कैम पाथवे यूज़ करते हैं। इसमें ये क्या करते हैं, बहुत अच्छा तरीका है कि दिन के टाइम में अपने ये स्टोमेटा जो होते हैं, स्टोमेटा, स्टोमेटा क्या होते हैं, वो रंध्र होते हैं, जो प्लांट की लीफ है ये, इसमें छोटे-छोटे रंध्र होते हैं जिनसे गैसेज एक्सचेंज होती है, उनको स्टोमेटा बोलते हैं, और उन्हीं से ही मॉइस्चर भी बाहर जाता है गैसेज के साथ, ठीक है। तो ये दिन के टाइम पे अपने स्टोमेटा को बंद कर लेंगे और रात को ओपन करेंगे जब टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा और ज़्यादा फोस्फो, क्या बोलते हैं इसको, फोटो रेस्पिरेशन नहीं होगा, मतलब कम होगा। This name comes from the family plants crus Crassulaceae in which scientist first discovered this pathway. तो ये फैमिली के अंदर साइंटिस्ट ने पहली बार ये पाथवे डिस्कवर किया था। अब क्या पाथवे है, instead of separating the light dependent reaction, ये लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन को सेपरेट करने के बजाय the use of C O two in the Calvin cycle in space, ये सी ओ टू की जो सी ओ टू का यूज़ करते हैं calvin cycle में, उसकी जगह पे CAM plant separate these process in the in the time, वो अपने यूज़ करने के टाइम को ही चेंज कर देते हैं, मतलब सेपरेट कर देते हैं प्रोसेस को एट द नाइट, और वो ये काम करते हैं रात के टाइम पे। तो सीधी सीधी सी बात बताऊं, जो इन्होंने ये C two C O two uptake किया है, ये वाला प्रोसेस जो होगा जिसमें के अंदर सी फोर एसिड बनेगा, ये वाला प्रोसेस हो जाएगा इनका रात का, ठीक है। जब रात को ये प्रोसेस हो जाएगा, वो मतलब सी ओ टू का एंटर करवाना है, उसके लिए स्टोमेटा ओपन होने चाहिए, और वो स्टोमेटा वो रात को ओपन कर रहे हैं, फोटो रेस्पिरेशन कम हो गया, वाटर का लॉस भी कम हो गया, सी ओ टू भी अंदर हो गई और प्रोसेस चालू भी हो गया। CAM plants open their stomata, रात के टाइम पे वो at night CAM plant open their stomata, मतलब रात में ओपन करेंगे, allowing C O two fixed into oxaloacetate, और वो सी ओ टू को ऑक्सैलो एसीटेट में कन्वर्ट कर देंगे, या फिर सी ओ टू को फिक्स कर, हेल्प करेंगे, अलाउ करेंगे सी ओ टू को फिक्स होने में, किसमें, ऑक्सैलो एसीटेट। जो मैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बोल रहा था, वो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड आए आंसर में तो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड लगाना, क्योंकि वहाँ पे एसिड ही है, और या फिर ऑक्सैलो एसीटेट आए तो ऑक्सैलो एसीटेट को भी आप टिक कर सकते हैं। By phosphoenol pyruvate, phosphoenol pyruvate से किस में कन्वर्ट कर देंगे, फोस्फोइनोल पायरुवेट का जब कार्बोक्सिलेज होगा तो उससे ऑक्सैलेट बन जाएगा सी ओ टू की मदद से, then convert to malate.
उसके बाद ये जो बना है C3, ये जो C3 बना है एसिड, ये है मैलेट, ठीक है। अब इस, अब उसके बाद मैलेट बन जाएगा और ये सारा होगा प्रोसेस दिन के टाइम पे। किस टाइम पे होगा? Next day. Another type of organic acid, the organic acid stored inside the vacuoles until the next day. अब ये जो सारा प्रोसेस हुआ था, मतलब C4 जो बना था अपना बेसिकली, जो मतलब ऑक्सैलो एसीटेट बन गया था ना, वो दिन के टाइम पे हो गया। उसके बाद जो वो स्टोर हो गया अपने वैक्यूल्स में, और फिर अगले दिन वो CAM plant do not open their stomata but they can still photosynthesize. और अब सी ओ टू की जरूरत नहीं है, बस लाइट अंदर जाने लग रही है और प्रोसेस अंदर हो रहा है, अंदर प्रोसेस हो रहा है, स्टोमेटा बंद है, फोटो रेस्पिरेशन हो नहीं रही है, photosynthesis भी हो रही है, दोनों काम सद मतलब हो गए अपने दोनों काम, तो अच्छा बात है। तो ये कैम प्लांट थोड़े से और हा-, हाई लेवल के प्लांट हो गए, पाइनएप्पल और कैक्टी। तो इसी के साथ हमारा पूरा photosynthesis कवर हो जाता है, जिसको सब लोग बोल देते हैं, एक छोटा सा टॉपिक है, सब माइंड में ये ही लेके चलते हैं photosynthesis क्या है, प्लांट के अंदर खाने बनाने की प्रक्रिया को photosynthesis बोल देते हैं। अब ये इतना बड़ा चैप्टर था, आप देखो कितना टाइम लग गया इसके सारे पार्ट्स को समझाने में, और मैं उम्मीद भी करता हूँ मेरी ये मेहनत आपके काम आएगी और आपको लेक्चर भी अच्छा लगा होगा, कंटेंट भी अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है, ये Video अच्छी लगी है, तो प्लीज़ Video को लाइक करें, अपने दोस्त के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अ, शेयर करें। हमारे एग्रीकल्चर एंड GK चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसी ही Video हम अपलोड करते रहेंगे जो आपके अपकमिंग एग्ज़ाम से रिलेटेड, अ, रिलेटेड होगी और आपको उनसे कुछ, अ, टाइम यूटिलाइज ही होगा, ये नहीं होगा कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। सॉरी मैं थोड़ा ज़्यादा बोल रहा हूँ। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट Video में।